युहन्ना रचित सुसमचार दूसरा अध्याए फिर तीसरे दिन गलील के काना में किसी का ब्याह था और इश्यू की माता भी वहीं थी और इश्यू और उसके चेले भी उस ब्याह में नेवते गए थे जब दाखरस घट गया तो इश्यू की माता ने उससे कहा कि उनके पास दाखरस नहीं रहा इश्यू ने उससे कहा हे महिला मुझे तुझ से क्या काम अभी मेरा समय नहीं आया उसकी माता ने सेवकों से कहा जो कुछ वह तुम से कहे वही करना वहां यहूदियों के शुध करने की रीती के अनुसार पथर के छे मटके धरे थे जिन में दो दो तीन वहे को बुला कर उससे कहा हर एक मनुष्य पहले अच्छा दाखरस देता है और जब लोग पी कर छक जाते हैं तब मध्यम देता है परंतु तुने अच्छा दाखरस अब तक रख छोड़ा है इश्यू ने गलील के काना में अपना यह पहला चिन्ह दिखाकर अपनी महिमा प्रगट की और उसके चेलों ने उस पर विश्वास किया इसके बाद वहे और उसकी माता और उसके भाई और उसके चेले कफरनहुम पो गए और वहां कुछ दिन रहे यहुदियों का फसह का पर्ब निकट था और येश्यू यरुशलेम को गया और उसने मंदिर में बैल औ भेड और कबूतर के बेचने वालों और सर्राफों को बैठे हुए पाया और रस्यों का कोड़ा बना कर सब भेडों और बैलों को मंदिर से निकाल दिया और सर्राफों के पैसे बित्रा दिये और पीडों को उलट दिया और कबूतर बेचने वालों से कहा इन्हें यहां से ले जाओ, मेरे पिता के भवन को व्योपार का घर मत बनाओ, तब उसके चेलो को स्मरण आया की लिखा है, तेरे घर की धुन मुझे खा जाएगी, इस पर यहोदियों ने उससे कहा, तू जो यह करता है, तो हमें कौन सा चिन्ह दिखाता है, इशु ने उनको उतर दिया, कि इ उसे तीन दिन में खड़ा कर दूँगा, यहोदियों ने कहा, इस मंदिर के बनाने में छियालिस वर्ष लगे हैं, और क्या तू उसे तीन दिन में खड़ा कर देगा, परंतु उसने अपनी देहे के मंदिर के विशय में कहा था, सो जब हैं मुर्दों में से जी उठा, तो उसके चेलों को स्मरण आया कि उसने यह कहा था और उन्होंने पवित्र शास्त्र और उस वचन की जो ईश्यू ने कहा था प्रतीती की। क्योंकि वे आप ही जानता था कि मनुश्य के मन में क्या है।